हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल रचना STUDY POINT पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लाए हैं उत्तराखंड के 50 मोस्ट इम्पॉर्टेंट एमसीक्यूज़ जो कि आपके किसी न किसी एग्ज़ाम में पूछे गए हैं। तो दोस्तों बने रहिए वीडियो के अंत तक। तो शुरू करते हैं। आपका आज का पहला प्रश्न है, मौड़ मेला किस नदी पर लगता है? मौड़ मेला लगता है दोस्तों अगलाड़ नदी पर और इस मेले का आयोजन किया जाता है आपका मसूरी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य की प्रथम जल विद्युत परियोजना कौन सी है? ग्लोगी जल विद्युत परियोजना राज्य की प्रथम जल विद्युत परियोजना है। तीसरा प्रश्न है, माई इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है? जिम कॉर्बेट माई इंडिया पुस्तक के लेखक हैं। चौथा प्रश्न है, राज्य में ताम्र नगरी के लिए प्रसिद्ध जनपद है? अल्मोड़ा राज्य में ताम्र नगरी के लिए प्रसिद्ध जनपद है। पांचवा प्रश्न है, किस जनजाति द्वारा भूमसेन देवता की पूजा की जाती है? बोक्सा जनजाति के द्वारा भूमसेन देवता की पूजा की जाती है। छठा प्रश्न है, द्वाराहाट ध्वज मंदिर का अन्य नाम क्या है? द्वाराहाट ध्वज मंदिर का अन्य नाम है गुज्जर देव मंदिर। सातवां प्रश्न है, हनोल मंदिर किस शैली में बना है? हूण या नागर शैली में हनोल मंदिर बना हुआ है। आठवां प्रश्न है, शीतकाल में बद्रीनाथ जी की पूजा किस मंदिर में की जाती है? नरसिंह मंदिर जोशीमठ में शीतकाल में बद्रीनाथ जी की पूजा की जाती है। नौवां प्रश्न है, अंगाली मठ किस जनपद में स्थित है? टिहरी गढ़वाल में अंगाली मठ स्थित है। उत्तराखंड हिल स्टेट काउंसिलिंग की स्थापना कब हुई थी? उत्तराखंड हिल स्टेट काउंसिलिंग की स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ में हुई थी। ग्यारहवां प्रश्न है, झाली माली देवी पूजा पद्धति पांडुलिपि की खोज किसने की थी? यशवंत सिंह कटोच ने झाली माली देवी पूजा पद्धति पांडुलिपि की खोज की थी। कीर्ति ग्लेशियर किस जनपद में स्थित है? उत्तरकाशी जनपद में कीर्ति ग्लेशियर स्थित है। तेरहवां प्रश्न है, उत्तराखंड जल संस्थान की स्थापना कब हुई थी? वर्ष 2002 में उत्तराखंड जल संस्थान की स्थापना हुई। इसका जो मुख्यालय है दोस्तों वो स्थित है आपका रुड़की में। नेक्स्ट है, भारतीय सैन्य अकादमी की स्थापना कब हुई? 1 अक्टूबर 1932 को भारतीय सैन्य अकादमी की स्थापना हुई थी। नेक्स्ट है, निम्न में से किस जनजाति का संबंध मंगोलियाड से है? मंगोलियाड से संबंध है भोटिया जनजाति का। किस वर्ष यूनेस्को द्वारा कुंभ मेले को मानवता की अमूर्त सांस्कृतिक धरोहर घोषित किया गया? 7 दिसंबर 2017 को यूनेस्को द्वारा कुंभ मेले को मानवता की अमूर्त सांस्कृतिक धरोहर घोषित किया गया था। नेक्स्ट है, माँ दुर्गा को समर्पित झूला देवी राम मंदिर कहाँ स्थित है? झूला देवी राम मंदिर स्थित है दोस्तों रानी खेत में। नेक्स्ट है, अर्जुनेश्वर मंदिर किस जनपद में स्थित है? अर्जुनेश्वर मंदिर स्थित है दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर सी पिथौरागढ़ जनपद में।
उन्नीसवां प्रश्न है 1908 में कुली एजेंसी की स्थापना किसने की थी? 1908 में कुली एजेंसी की स्थापना जोत सिंह नेगी के द्वारा की गई थी। नेक्स्ट है, आदि बद्री कितने मंदिरों का समूह है? सोलह मंदिरों का समूह है आपका आदि बद्री चमोली में जो आपका स्थित है। नेक्स्ट है, मूर्ति विहीन मंदिरों का समूह वैतरणी कुंड किस जनपद में स्थित है? गोपेश्वर चमोली में स्थित है आपका वैतरणी कुंड। नेक्स्ट है, विढम समिति का संबंध किस आंदोलन से था? विढम समिति का संबंध है दोस्तों आपका कुली बेगार आंदोलन से। नेक्स्ट है, पिथौरागढ़ के चनौदा में पिथौरागढ़ के चौंदास नामक स्थान पर कौन सा उत्सव मनाया जाता है? कंडाली उत्सव मनाया जाता है आपका पिथौरागढ़ के चौंदास नामक स्थान पर। नेक्स्ट है, निम्न दिए गए मंदिरों में से समुद्र तल से सर्वोच्च ऊंचाई पर स्थित मंदिर कौन सा है? केदारनाथ मंदिर जो है दोस्तों वो आपका समुद्र तल से सर्वोच्च ऊंचाई पर स्थित मंदिर है। छब्बीसवां प्रश्न है, निम्न में से किस गीत में प्रायः राम एवं कृष्ण संबंधी प्रसंग गाए जाते हैं? राम एवं कृष्ण संबंधी प्रसंग गाए जाते हैं दोस्तों आपके ढुलखेल गीत में। ढुलखेल जो है पहाड़ी रामायण को ढुलखेल कहा जाता है, ठीक है। सत्ताईसवां प्रश्न है, पुरुषों द्वारा खंभे पर चढ़कर किया जाने वाला नृत्य है। पुरुषों द्वारा खंभे पर चढ़कर किया जाने वाला नृत्य है दोस्तों लंगवीर। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन सा नृत्य असम के बिहू नृत्य के समान है? असम के बिहू नृत्य के समान है दोस्तों चौफला नृत्य। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा युद्ध संबंधी नृत्य है? युद्ध संबंधी नृत्य है दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर सी, ए और बी दोनों, छोलिया नृत्य और पौना नृत्य, ये दोनों नृत्य आपके युद्ध संबंधी नृत्य हैं। नेक्स्ट है, गढ़वाल क्षेत्र में ढोल के साथ किया जाने वाला युद्ध गीत निम्न में से है। सरों नृत्य जो है वो आपका गढ़वाल क्षेत्र में ढोल के साथ किया जाने वाला युद्ध गीत है। नेक्स्ट है, निम्न में से किस श्रृंगारिक नृत्य को कुमाऊं क्षेत्र में झोड़ा कहा जाता है? श्रृंगारिक नृत्य जिसे कि कुमाऊं क्षेत्र में झोड़ा कहा जाता है वह नृत्य है दोस्तों आपका चांचरी नृत्य। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ईश्वर पूजा की जागर पद्धति प्रमुखतः होती है। ईश्वर पूजा की जागर पद्धति प्रमुखतः उत्तराखंड में होती है। देश में मत्स्य नीति लागू करने वाला प्रथम राज्य कौन सा है? उत्तराखंड देश में मत्स्य नीति को लागू करने वाला प्रथम राज्य है। चौंतीसवां प्रश्न है, मत्स्य नीति कब लागू की गई थी? मत्स्य नीति लागू की गई दोस्तों 2002 में। उत्तराखंड की किस फसल की मांग जापान द्वारा की जाती है? मंडुआ फसल की मांग जापान के द्वारा की जाती है। नेक्स्ट है, दुग्ध विकास के लिए सम समन्वित डेयरी विकास योजना कब शुरू की गई? यह योजना शुरू की गई थी दोस्तों आपकी ऑप्शन नंबर बी 2002 और 3 में। नेक्स्ट है, राज्य में दूध की आपूर्ति किस ब्रांड के नाम से की जाती है? राज्य में दूध की आपूर्ति की पूर्ति की जाती है दोस्तों आंचल ब्रांड के नाम से। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अड़तीसवां प्रश्न है, उत्तराखंड में पर्यटन नीति की घोषणा कब की गई? 26 अप्रैल 2001 में उत्तराखंड में पर्यटन नीति की घोषणा की गई। उनचालीसवां प्रश्न है, उत्तराखंड सरकार द्वारा पर्यटन विकास के लिए कौन सा मॉडल अपनाया गया है? सिंगापुर मॉडल अपनाया गया है उत्तराखंड सरकार द्वारा पर्यटन विकास के लिए। चालीसवां प्रश्न है, निम्न में से किस वर्ष उत्तराखंड सरकार ने पर्यटन वर्ष घोषित किया? उत्तराखंड सरकार ने पर्यटन वर्ष घोषित किया था दोस्तों ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों, 2001 में भी और 2015 में भी। नेक्स्ट है, राज्य की प्रथम गढ़वाली फिल्म कौन सी है? जगवाल राज्य की प्रथम गढ़वाली फिल्म है। बयालीसवां प्रश्न है, जगवाल फिल्म के निर्देशक कौन थे? पारेश्वर गौड़ जगवाल फिल्म के निर्देशक थे। किस वर्ष उत्तराखंड में वैट लागू हुआ था? उत्तराखंड में वैट लागू हुआ दोस्तों आपका इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिडको द्वारा कितने औद्योगिक औद्योगिक आस्थानों को विकास किया गया है? सिडको द्वारा किया गया है दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर बी सात औद्योगिक स्थानों को विकास, ठीक है। नेक्स्ट है, क्षेत्रफल में सबसे बड़ा औद्योगिक संस्थान कौन सा है? क्षेत्रफल में सबसे बड़ा औद्योगिक संस्थान है दोस्तों आपका option number A Pantnagar. Next है, सबसे छोटा औद्योगिक संस्थान कौन सा है? सबसे छोटा औद्योगिक संस्थान है दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर बी सेला कुई। सैंतालीसवां प्रश्न है, उत्तराखंड में आड़ा किसे कहा जाता है? उत्तराखंड में आड़ा कहा जाता है दोस्तों पहेलियों को। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों ये थी आपकी आज की इंपॉर्टेंट वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो एक लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना। Okay, thank you.